इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Sharjah C B F S T twenty series का आज का दिन का पहला मुकाबला के बारे में, जो खेला जाएगा MGM cricket club versus Karwan Bulls के बीच में, यानी MGM vs KAB के बीच में। एमजीएम की टीम से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम से, हालांकि एक वाला मुकाबला बहुत ही बुरा तरीके से आ रहा था। एमजीएम की टीम ने अब बीजे टीम से आ रहा था, वहाँ पे इनके दस विकेट गिरे थे। बाकी दो मुकाबला पे स्टार्ट दो हो गए, एक सौ दो पे एक सौ एक सौ दो पे एक सौ दो पे दो, ठीक है, ग्यारह दशमलव एक ओवर में यहाँ पे आठ विकेट से विन करता और लास्ट मुकाबला छियासठ रन से विन करा था, दो सौ प्लस स्कोरिंग करवाई, मतलब बहुत ही बढ़िया टीम से। कार्बन बल्स की टीम से इनकी टीम भी कोई वीक टीम से नहीं है, इनकी टीम एक एवरेज टीम से दोस्तों। पहले वाला मुकाबला हारा था, लास्ट मुकाबला इनका अबैंडेड रहा, मतलब दोनों टीम का ना लास्ट लास्ट वाला मैच अबैंडेड रहा, ठीक है। तो हर एक वो पल्ला के बारे में बताऊंगा जिससे आप एक अच्छा खासा बेहतरीन वाली टीम को क्रिएट कर पाओ। लेकिन उससे पहले आपको बताऊँ, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके स्टार्ट करेंगे दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। लास्ट टाइम का फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको मिलती है टेलीग्राम पर, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। लिंक पर क्लिक करने के लिए एरो दिख रहा होगा आपको, यहीं पर क्लिक करेंगे। उनके बाद यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ओपन होगा, यहाँ पर टेलीग्राम का लिंक दिखेगा, किसी एक पर क्लिक करेंगे दोस्तों सीधा आपको टेलीग्राम पर लेकर जाएगा। वहीं पर देखेगा ज्वाइन वाला बटन, आप बिल्कुल भी ज्वाइन कर लेना। अगर लिंक नहीं काम करा बाई the way, वैसे लिंक तो काम करेगा ही करेगा, लिंक से ही जुड़िएगा, बट नहीं काम करा ना तो फिर टेलीग्राम में ओपन करना, सर्च कर सकते हो at the rate expert zero two, same to same लिखेंगे दोस्तों। यहाँ पे नौ हज़ार प्लस सब्सक्राइबर दिखेगा। यही हमारा रियल चैनल है और आपको यहीं पे क्लिक करके जुड़ना भी है। हमारे नाम से बहुत सारे चैनल बने जो कि फेक है, फ्रॉड है, तो आप लोग उससे बिल्कुल भी सावधान रहो। मुकाबले जो टाइम रहेगा दस बजे रहेगा नाइट को, वेन्यू सेम रहेगा शारजा क्रिकेट स्टेडियम शारजा में। इसी वेन्यू पे सारे मुकाबले हो रहे हैं। हमने इस वेन्यू पे देखा, एक तो बैटिंग फ्रेंडली है, ऊपर से जो फर्स्ट इनिंग बैटिंग कर रहा है उस टीम को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रहा है, क्योंकि अभी तक इस वेन्यू पे पंद्रह मुकाबले खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट यहाँ पे दस जीता है, बैटिंग सेकंड तीन मुकाबले विन करा है, दो मुकाबले बारिश के चलते अबैंडेड भी हुए थे। इस चीज़ से आपको पता लगता है कि जो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगा टीम उसको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा as compare to second inning से, ठीक है। MGM क्रिकेट क्लब की टीम के बारे में बता दूं, मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया कि भाई तीन खेला है, दो जीता है और यहाँ पे एक हारा है और एक वाला मुकाबला इनका नो रिजल्ट आता। इनके जो ओपनर है अंसार खान है, इनके साथ आएंगे मोहम्मद कलीम हफीज़। बात करेंगे अंसार खान जो कि टीम में कैप्टन है, राइट हैंड बैटिंग कराता है, राइट फास्ट बॉलिंग कराता है, लेकिन कंप्लीट बॉलर नहीं है क्योंकि part time part time bowling करा रहा है। स्टार्टिंग के दो मैच में दो दो बार डाला था, लास्ट वाला मैच में एक ही ओवर डाला, मतलब ज़्यादा नहीं बॉलिंग करा के देगा। एज अ बैट्समैन प्ले करता है। मैं बोलूँगा आप एज अ प्लेयर पिक करो, कैप्टन वाइस कैप्टन से मेरे हिसाब से रिस्क रहेगा दोस्तों, क्योंकि बॉलिंग ज़्यादा नहीं कर रहे, एक आध दो ओवर डालते हैं और कभी कभी डालते भी नहीं है। उनके साथ है मोहम्मद कलीम हफीज़ जो राइट बैटिंग करा के देगा, राइट फास्ट बॉलिंग करवाता है, कंप्लीट बैट्समैन है दोस्तों। बैटिंग सेक्शन में आपको अवेलेबल दिखेगा और स्मॉली की टीम इनको साथ में लेकर चलेंगे, बहुत अच्छा खासा टच में भी है। इकतीस नॉट और लास्ट में का चौदह रन करता। उनके बाद आएंगे मयंक चौधरी जो कि लास्ट में का बैटिंग में प्रमोशन मिला था, हालांकि स्टार्टिंग में एक आध दो मुकाबले में नीचे खेले थे।
लेने कोई मतलब नहीं बनेगा। ग्यारह मैच में सिर्फ एक सौ पैंतीस रन है क्लब की तरफ से खेले थे। और मैं आपको बोलूँगा इनको छोड़ सकते हो, क्योंकि मेरे को लगता है कि भाई इनसे ऊपर वकास अली जरूर आएगा, ठीक है। वकास अली पहले वाला मुकाबला चौवालीस not out का था, सेकंड वाला मुकाबले में ग्यारह रन, लास्ट मुकाबला चौंतीस रन। क्लब टी ट्वेंटी का देखोगे सोलह मैच में दो सौ छब्बीस रन है। पहले शानदार है वकास अली। हम इस मौली की टीम में मयंक को छोड़ के इनको पिक करेंगे। उनके बाद आएंगे राहुल चोपड़ा, जो कि आपको टीम दस विकेट कीपिंग करा कर देगा। पहले वाला मुकाबले में चौबीस रन, लास्ट मुकाबले में बत्तीस रन करे थे, प्लस दो विकेट निकाला था। पार्ट टाइम बॉलिंग करवाया था भाई वो, ठीक है, और एक ओवर की बॉलिंग कराई थी। ऐसे तो एज अ विकेट कीपर खेलता है, एज अ विकेट कीपर मतलब विकेट कीपिंग करवाएगा तो बंदा बॉलिंग नहीं करा के देगा भाई। बॉलिंग तो करवाता ही नहीं, पता नहीं लास्ट मैच में क्या हुआ था, इन्होंने बॉलिंग करवा ली थी, ठीक है। उनके बाद आएंगे नियाज खान, पहले वाला मैच नहीं खेला था, सेकंड वाला मुकाबले पैंतीस रन दो विकेट चार ओवर डाल के, लास्ट मुकाबला छः रन एक विकेट तीन ओवर डाल के, कंप्लीट एक तो ओवर डाल रहा है, प्लस ऊपर से देते हुए डाल रहा है और इनको टीम प्रमोशन भी दे रही है बैटिंग में। तो मैं आपको बोलूँगा स्मॉल लीग की टीम इनको डायरेक्टली कवर करो। ग्रैंड लीग की टीम में मिनी जेल की टीम के लिए एक बेहतरीन वाली कैप्टनसी का अवसर रहेगा, क्योंकि टीम इनको बार बार ऊपर भी खिला रही है। आदिल मलिक पहले वाला मुकाबला विकेट लग गए थे चार ओवर का बॉलिंग करवा के, सेकंड वाला मुकाबला में आठ रन जीरो विकेट दो ओवर डाल के, लास्ट मुकाबला नौ रन चार तीन विकेट चार ओवर डाल के। टीम के मेन विकेट टेकर बॉलर है। आज अ प्लेयर पिक करना, कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल भी मत करना दोस्तों, क्योंकि सामने वाली भी कोई भी टीम नहीं है कि तीन से चार विकेट निकाल लेगा, ठीक है। उनके बाद आएंगे हर्षित कौशिक, तीन मुकाबले में देखोगे एक मैच एक विकेट एक विकेट और लास्ट पर भी मैच में एक विकेट निकाले थे। कंप्लीट ओवर भी डाल रहा है, इसलिए उनको बार बार विकेट मिल रहा है। आप लेना चाहते हो ले सकते हो। उनके बाद आएंगे आप नवाब खान, कंप्लीट चार बार डाल के दो विकेट निकाला था, बढ़िया बॉलर ये भी है और कंप्लीट डाल के देगा भी, क्योंकि ओवरऑल करियर में इन्होंने एक सौ बत्तीस मुकाबले खेले, एक सौ सैंतालीस रन भी करे हैं। इस मोहल्ले की टीम इनको डायरेक्टली कवर करेंगे। उनके बाद आएंगे मलिक गुलाम मुस्तफ़ा, जो कि आपको फिर फील्डिंग करा के देगा, लेने कोई मतलब नहीं बनेगा। एक सौ सैंतालीस मैच में सिर्फ पैंतालीस विकेट है, मतलब आज बैट्समैन प्ले करता है, ठीक है। दानिश कुरैशी लास्ट टाइम का दो ही ओवर करा था क्योंकि अनएक्सपेक्टेड हुआ था मैच, लेकिन कंप्लीट चार बार डालेगा डेफिनेटली अगर खेलेगा तो। स्टार्टिंग वाला मैच में एक में तीन विकेट और एक में एक विकेट निकाले थे। हम इस मोहल्ले की टीम में इनको भी कवर करेंगे। अब आप इन्हें इस टीम से अंसार खान को पिक करना है, मोहम्मद कलीम हफीज़ को पिक करना है। उनके बाद वकास अली को लेंगे। ग्रैंड लीग की टीम में वकास अली को छोड़ के मयंक को रखिएगा, ठीक है। बट स्मॉल लीग की टीम में आप इनको छोड़ के इनको रखेंगे। राहुल चोपड़ा को पिक करेंगे, नियाज खान को पिक करेंगे, अब्दुल मलिक को पिक करेंगे। और नीचे आपको जाना है तो दानिश कुरैशी के साथ साथ जाओ और इन दोनों में से आप किसी एक को ले सकते हो, ठीक है। और उनके बाद स्टार्टिंग के ऊपर दानिश कुरैशी दो ओवर डालेंगे, दो ओवर डालेंगे नियाज खान, दोनों को ये स्टार्टिंग में डालते हैं। डेथ में कौशिक अब्दुल अंसार खान, मतलब अंसार खान कभी पार्ट टाइम यूज होता है ना एक आध दो ओवर, तो डेथ में ही डालते हैं, इसलिए इनको विकेट मिलता है। और राहुल चोपड़ा पता नहीं कैसे लास्ट मैच में बॉलिंग कर गई थी, एक ही ओवर की बॉलिंग करवाए थे भाई वो, और वहाँ पर दो विकेट निकाले थे, वो भी आए थे बीस ओवर डालने। उनके बाद ना जो भी बेंच पर बैठा है पहले भाई उनका सबका मैंने नाम लिखा है, और प्लस स्टार्स भी लिखा है भाइयों, इनमें से कोई भी खेलेगा आपको मिलेगा टेलीग्राम पर। तो सबसे पहले आप टेलीग्राम को ज्वाइन करो। अब यहाँ से बात करें जो सामने की टीम है कारवन बल्स की टीम से, इनकी टीम ने पहला वाला मुकाबला हारा था, लास्ट मुकाबला इनकी टीम के नो रिजल्ट रहा था क्योंकि बारिश हो रहा था, ठीक है। जो पहला वाला मुकाबला हारा था ना, वहाँ पे देखोगे सामने वाला जो टीम था बहुत ही ईजी तरीके से विन करा था, इन्होंने एक सौ इकतीस रन ही बना पाए थे, मतलब एक एवरेज टीम से। इनके जो ओपनर है तैमूर मलिक है, इनके साथ आएंगे यहाँ पे वकास जट या फिर वकास अली भी कह सकते हो। वकास जट इनका नाम है, राइट हैंड कराता है, राइट हैंड फास्ट बॉलिंग कराता है वकास जट, जिन्होंने लास्ट मुकाबला सिर्फ बीस रन करा था। इनका ओवरऑल का देखोगे तो एक सौ बेरासी मैच में एक सौ एक विकेट है। और गाइस ये ना ज़्यादा बॉलिंग नहीं कराता, ठीक है, और ना ही ज़्यादा, और अच्छा खासा प्लेयर भी है। बैटिंग से देखोगे बैटिंग से तो बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है, क्योंकि एक सौ बेरासी मैच में सिर्फ इनका चौबीस सौ प्लस रन है, ठीक है। मैं बोलूँगा आप स्मॉल ही खेल रहे हो, इग्नोर कर सकते हो। सामने वाला टीम का bowling lineup and batting lineup बहुत ही बेहतरीन है, तो मेरे को नहीं लगा कि भाई चलेगा। तैमूर मलिक जिनका आप ओवरऑल करियर का स्टार्ट देखोगे दो सौ दो सौ तिरसठ मैच में पचासी सौ प्लस रन है। बैटिंग करने का क्षमता है, बैटिंग बिल्कुल भी करा सकता है, प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग करा करके इन्होंने 105 विकेट भी निकाले अपने करियर में। मैं बोलूँगा आप इन दोनों में से तैमूर मलिक को स्मॉल की टीम में पिक करो। लवप्रीत बाजवा विकेट कीपिंग करा के देगा दोस्तों, आप स्मॉल की टीम में इनको भी ले सकते हो। ये बंदा छियासठ not out कर रहे थे भाइयों, तीन सौ तिरसठ मैच में, सॉरी तीन सौ सड़सठ मैच में ग्यारह सौ प्लस रन है, प्लस उनसठ विकेट भी है। आज जब विकेट कीपर प्ले करेगा तो बॉलिंग नहीं करेगा, हम स्मॉल की टीम में इनको भी कवर करेंगे। फहाद नवाज जो कि टीम के मेन बैट्समैन है, प्रॉब्लम यही है कि मैंने इनका ना रिसेंट का भी मैसेज देखा था, टी टेन में भी देखा था, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे थे, ठीक है। तो मैं बोलूँगा आप इनको छोड़ के सामने वाला टीम से ज़्यादा बैट्समैन को प्रेफर कर सकते हो अपने स्मॉल की टीम में। हालांकि प्लेयर बहुत ही शानदार है दोस्तों, ठीक है, प्लेयर में कोई शक नहीं, लेकिन आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। उनके बाद आएंगे मोहम्मद इकराम, राइट हैंड कराता है, राइट आर्म मीडियम है, एज ए बैट्समैन प्ले भी करेगा। दो सौ उन्नीस मैच में चार हज़ार प्लस अड़तीस का एवरेज से। देखो ओवरऑल करियर का स्टेटस, इनका बैटिंग स्टेटस बढ़िया है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि इनको मोस्ट प्रॉब्ली नीचे ही बैटिंग मिलेगा, क्योंकि बंदे ने कुछ खास तो नहीं करा लास्ट टाइम का भी, और नीचे खेलेगा बॉलिंग तो बिल्कुल भी नहीं छुएगा, तो छोड़ देंगे। उनके बाद आएंगे सलमान खान, जो बॉलिंग के साथ साथ आपको बैटिंग का भी एडवांटेज देगा। अंठानवे मैच में सोलह सौ प्लस रन है, प्लस एक सौ दो विकेट भी है। जैसे कि लास्ट वाला मैच में बारह रन भी करा था और एक विकेट निकाला था चार ओवर डाल के। आप स्मॉल ही खेल रहे हो, पिक करके चलिएगा, क्योंकि आप उस प्लेयर को पिक करो इनके टीम तरफ से जो बॉलिंग भी करे और बैटिंग से भी आपको पॉइंट दे। उनके बाद आएंगे जैनुल्ला, जिन्होंने सिर्फ बैटिंग करवाई थी, तेरह not out करा था। लेने कोई मतलब नहीं बनेगा नहीं। टी ट्वेंटी का इनका स्टेट दोगे नौ मैच में एक सौ उनहत्तर रन है, अट्ठाईस का एवरेज से ग्रैंड लीग पिक रहेगा। उनके बाद आएंगे आसिफ हयात, जो कि टीम के मेन विकेट टेकर बॉलर दोस्तों, टीम के मेन बैट्समैन भी है। पता नहीं टीम इनको क्यों नहीं लास्ट मैच में ओपनिंग करवाया था, फिर वन डाउन खेला था, मतलब बहुत ज़्यादा नीचे खेला था भाई वो, लेकिन बहुत ही क्लास का प्लेयर है। एक सौ साठ मैच में इकतीस सौ प्लस रन है और एक सौ तिरानवे विकेट है। जितना स्ट्रॉन्ग बैटिंग से ना उससे कई हद तक स्ट्रॉन्ग है बॉलिंग से भी है, तो बॉलिंग और बैटिंग करने का क्षमता है, हम रखेंगे। कार्तिक मयप्पन को रखेंगे, कितना लोग तीन विकेट निकाले थे चार बार डाल के रखिएगा भी। चौदह मैच में ऑलरेडी उन्होंने बाईस विकेट निकाले टी ट्वेंटी में, आप बिल्कुल रखे चलेगा।
उनके बाद आएंगे उमार अली, जिन्होंने दो ओवर के बॉलिंग करा के एक विकेट निकाला था। मैं बोलूँगा आप स्मॉल लीग की टीम में छोड़ दो, बिल्कुल भी लेना कोई मतलब बनेगा नहीं। आठ मैच में आठ विकेट है, इक्कीस ओवर डाल के ग्रैंड लीग के पिक रहेगा, क्योंकि सामने वाला टीम बहुत ही बढ़िया है। उन्हें रहमान राइट एम करा के देखा, राइट मीडियम है, तीन दशमलव चार ओवर डाल के विकेट लेस गया था। एक सौ बयालीस मैच में एक सौ छब्बीस विकेट है, ज़्यादा विकेट टेकर बॉलर भी है नहीं, और मैं इनको ज़्यादा प्रेफर भी नहीं करूँगा स्मॉल लीग की टीम में, क्योंकि सामने वाला टीम है ना जो बहुत ही बढ़िया टीम है। और यहाँ पर टॉस का थोड़ा इंपॉर्टेंस रहेगा। ऊपर से आपको बताऊँ इस डेथ में आए थे तो इनको आप ग्रैंड लीग की टीम में रखिएगा ज़रूर। आपने इस टीम से तैमूर मलिक और वकास में से मैं जाऊँगा तैमूर के साथ। उनके बाद बाजवा को डायरेक्टली पिक करेंगे स्मॉल लीग की टीम में, सलमान खान को पिक करेंगे दोस्तों, आसिफ और मैयापन को डायरेक्टली पिक कर सकते हो, ठीक है। और उनके बाद यहाँ पे उमार अली, उबैद रहमान को आप ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करिएगा। उनके बाद स्टार्टिंग ओवर उमैद रहमान दो बार डालता, आसिफ हयात ने दो बार डाला था। आपको लगता है कि भाई और स्टार्टिंग में विकेट नहीं गिरेगा तो उमैद रहमान को बिल्कुल भी मत लेना। और डेथ में आसिफ हयात दो बार स्टार्टिंग में दो बार डेथ में, और ये दोनों को मिलकर आपको डेथ में भी डालते नजर आएंगे, ठीक है। बेंच पे जो भी बैठा है प्लस हमने सबका नाम लेकर सबका स्टेटस लेकर भाई इनमें से भी कोई चेंज आपको देखने को मिलेगा तो उनका स्टेटस आपको मिलेगा टेलीग्राम पर। तो पहले तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ही पड़ेगा। विकेट कीपर सेक्शन में लवप्रीत सिंह है या फिर लवप्रीत लवप्रीत बाजवा कह सकते हो। देखो मैं ना इनके साथ ही जाऊंगा क्योंकि इन्होंने अच्छा खासा करे थे, वन डाउन ही खेलेंगे। राहुल चोपड़ा बहुत ज़्यादा नीचे खेलता है। अब इनका सिलेक्शन इसलिए ज़्यादा बड़ा है क्योंकि दोस्तों लास्ट मैच में एक ओवर में ना दो विकेट निकाल लिए थे, लेकिन आपको याद रहे कि बंदा विकेट कीपर सेक्शन में है, प्लस बहुत ज़्यादा नीचे खेलेगा मोस्ट प्रॉब्ली, और इनको मेरे को लगता है कि बॉलिंग तो मिलेगा ही नहीं, ठीक है। तो लेना कोई मतलब ही नहीं बनेगा, मैं जाऊँगा इनके साथ ही। उनके बाद आएंगे बैटिंग सेक्शन में आसिफ खान को पिक करेंगे, वकास अली बढ़िया रहेगा, वकास जट जो कि ओपनिंग करवाया था बीस रन करे थे। आप कलीम हफीज़ को ले लेना, मैं जाऊँगा कलीम के साथ, ठीक है। बाकी यहाँ पे नीचे आओगे तो तैमूर मलिक भी ओपनिंग करवाई थी, तैमूर अली, ठीक है। और ये अच्छा खासा प्लेयर ये भी है, और इनका मैंने स्टार्ट देखा ओवरऑल का बहुत ही बढ़िया है। तो आप एक चीज़ कर सकते हो, कलीम की जगह पे तैमूर को भी ले सकते हो अपनी इसकी टीम में, ठीक है। उनके बाद आएंगे ऑलराउंडर सेक्शन में सलमान खान को पिक करेंगे, अब्दुल मलिक रहेगा, हयात रहेगा, फहाद नवाज को लेना कोई मतलब बनेगा नहीं क्योंकि बॉलिंग तो छुएगा नहीं, अब ऐसे कुछ खास प्लेयर है भी नहीं। बॉलिंग सेक्शन में मैयापन को पिक करेंगे, दानिश कुरैशी रहेगा, नियाज खान रहेगा दोस्तों। उनके बाद यहाँ पे पिक करेंगे निया नवाब खान इनका नाम है, देखो इनका नाम नियाज खान, इनका नाम नवाब खान है। तो हम आएंगे सीधे सीधे यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में, बैटिंग सेक्शन में वकास जाट या फिर allrounder section sorry wicket keeper section में राहुल चोपड़ा को आप ले सकते हो, ठीक है। आप लेना चाहो किसी एक्स्ट्रा बॉलर को ले सकते हो या फिर सेफ जा रहे हो तो इनके साथ आप जा सकते हो, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में कुछ खास प्लेयर अवेलेबल भी नहीं है, ठीक है। कैप्टन जो रहेगा दोस्तों, देखो कैप्टनसी करना यहाँ पे ए खान को थोड़ा सही रहेगा दोस्तों, एंड वीसी करना अब्दुल मलिक सही रहेगा, ठीक है। ये मेरा कंप्लीट डेमो टीम है दोस्तों, फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम पर जब आप जुड़ेंगे तो भाइयों जुड़ के चलिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया, लाइक मैं जरूर कर देना। Best of luck, good.